लो प्यारे बच्चों, आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। इसके अंदर हम सीखेंगे मोर साउंड, यानी कि कुछ अलग तरीके के साउंड। तो चलिए शुरू करते हैं। जो हमारा ओ ए होता है वो हमें ओ का साउंड देता है, और जो हमारा एस यू आर ई वो हमारा जर का साउंड देता है, टी यू आर ई चर का साउंड देता है। तो हम इसमें इन्हीं के वर्ड पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। O A B O A R D board. क्या पढ़ना पढ़ेंगे इसे हम? इसे बोर्ड। ऐसे ही नेक्स्ट हमारा है roast, roast, R O A S T roast. ऐसे ही नेक्स्ट हमारा है T O A S T toast, C O A T coat, coat. Next हमारा है float, F L O A T float, G L O A T gloat. क्या बनेगा? Gloat. M O A T moat, moat. ऐसे ही B L O A T bloat. ऐसे ही तो देखिए जो हमारा एस यू आर ई है वो जर का साउंड देता है। तो हमारा पहली स्पेलिंग है P L E A S U R E pleasure. क्या पढ़ेंगे? प्लेजर। ऐसे ही T R E A S U R E क्या पढ़ेंगे? ट्रेजर। क्या पढ़ेंगे? ट्रेजर। ऐसे ही M E A S U R E measure. क्या पढ़ेंगे? मेजर। नेक्स्ट हमारा है L E I S U R E leisure. क्या पढ़ेंगे? लेजर। अब देखिए टी यू ए एल, इसे टुअल नहीं पढ़ेंगे, इसे चुअल पढ़ते हैं, चुअल। क्या पढ़ेंगे? चुअल। तो इसके कुछ वर्ड देख लेते हैं। A C T U A L actual. क्या पढ़ेंगे? एक्चुअल। ऐसे ही R I T U A L ritual. क्या पढ़ेंगे? रिचुअल। ऐसे ही M U T U A L, M U T U A L mutual, mutual. तो आपने देखा हमने क्या सीखा कि टी यू ए एल से टुअल नहीं चुअल बनता है, चुअल। अब आते हैं नेक्स्ट पे अपना। नेक्स्ट पे देखिए हमारा जो है, ये देखिए नेक्स्ट जो हमारा है वो चर का साउंड देता है। टी यू आर ई जो है हमारा चर का साउंड देगा। तो इसके कुछ वर्ड देख लेते हैं। Venture, venture, V E N T U R E venture.
एडवेंचर, क्या वर्ड है हमारा? Adventure, A D V E N T U R E, adventure. Future, future, F U T U R E, future. Next हमारा है texture, T E X, texture, texture. ऐसे ही नेक्स्ट हमारा है फैक्चर, एफ ए सी फैक्ट बन जाएगा और चर fracture. Picture, P I C T U R E, picture. Moisture, M O I S T U R E, moisture. Next हमारा है पंचर, क्या पढ़ेंगे? पंचर। और क्रिएचर, नेक्स्ट हमारा है creature, C R E A T U R E, creature. अब हम देखते हैं, देखिए एक और चीज आपको इस वीडियो में जानने के लिए मिलेगी कि व्हेन, जब the vowel of E comes after C, C make the sound of स, यानी कि जब कभी भी वोवल ई जो है, वोवल ई जो है लास्ट में हो और उससे पहले सी हो, उससे पहले सी हो तो वो हमें स का साउंड देता है। किसका साउंड देता है? स का। या फिर आप ऐसे याद रख सकते हैं कि अगर आपका जो वोवल है E, when the vowel comes after C, C के बाद वोवल ई आता है, अगर किसी भी स्पेलिंग में सी के बाद आपका ई साउंड आता है तो वो स का साउंड देता है। तो देखिए उसके वर्ड हम देख लेते हैं। देखिए इसमें बताए हुए हैं, सॉरी, चलिए शुरू करते हैं। डांस, तो आप देख रहे हैं सी ई किसका साउंड दे रहा है? स का साउंड दे रहा है, डांस। ऐसे ही लांस, क्या बनेगा? Lance. Prance, prance, France, France, twice, thrice, price, voice. दोबारा एक बार देख लेते हैं। Dance, lance, prance, France, twice, thrice, price, voice, voice. ठीक है, तो आज इस वीडियो में हमने देखी कितने सारे साउंड के बारे में जाना। ओ ए से ओ का साउंड आता है, एस यू आर ई से ज, जर का साउंड आता है, टी यू आर ई से चर का साउंड आता है और टी यू ए एल से चुअल का साउंड आता है। तो हमने इसमें कई सारे साउंड पढ़ने सीखे और ये जरूर आपकी हेल्प करेंगे आपकी रीडिंग स्किल को सुधारने में, आपकी स्पेलिंग मिस्टेक को जो आप कर देते हैं कई बार, उसको इम्प्रूव करने में भी आपकी ये मदद करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए। Bye bye.